Hello everyone, myself Kamlesh Chaudhary, team physics CLC Sikar. आज हम mid session test series for JEE Advance 2022 का PHYSICS का फर्स्ट पेपर डिस्कस करने जा रहे हैं, जिसमें अपने टॉपिक्स है vector, one dimensional motion, two dimensional motion, NLM, friction, work power energy. इसका जो फर्स्ट सेक्शन है उसमें पैसेज है, तो पैसेज फर्स्ट पे आते हैं। फर्स्ट पैसेज में दे रखा है कि एक पार्टिकल ए को प्रोजेक्ट किया हुआ है इनिशियल वेलोसिटी 60 से 30 डिग्री एंगल पे, और हॉरिजॉन्टल से एंगल दे रखा है। सेम टाइम पर सेकंड पार्टिकल बी जो है उसको भी प्रोजेक्ट किया है अपोजिट डायरेक्शन में, मतलब डायरेक्शन वाइज इस तरह से, with initial velocity 50 from point at a distance of 100 metre from A. 100 metre distance दे रखा है, इस तरह से कुछ प्रोजेक्ट किया अपोजिट साइड उसके, या उसकी दोनों को एक तरफ थ्रो किया ताकि ये कोलाइड हो सके आपस में बीच में। तो पूछा हुआ है कि एंगल ऑफ प्रोजेक्शन अल्फा कितना होना चाहिए, यदि अगर ये कोलाइड हो रहे हैं मिड एयर में तो ये अल्फा की वैल्यू क्या होगी वो अपन को देखना है। तो देखें अगर ये कोलाइड हो रहे हैं तो कोलाइड होने के लिए एक के रेस्पेक्ट में दूसरे का मोशन देख सकते हैं हम, एक को रोक के। तो एक को रोक के दूसरे का मोशन अगर ऑब्जर्व करें, ये 60 था metre per second, angle of projection था इसका 30। सेकंड वाले को यहां से प्रोजेक्ट किया किसी we velocity से 50 से, और ये एंगल है कुछ अल्फा, ठीक। अब एक के रिलेटिव दूसरे का मोशन देखें, इसको रेस्ट में कर लेते हैं। इसको रेस्ट में किया, वेलोसिटीज के कंपोनेंट कर लो ताकि थोड़ा आसान रहे, तो 50 कॉस अल्फा और 50 साइन अल्फा कंपोनेंट्स कर लिए इसके। ऐसे ही इसके कंपोनेंट्स कर लिए, 60 cos six cos 30, 60 cos 30 आ जाएगा, 60 cos 30 root three by two, और वर्टिकल कंपोनेंट आ जाएगा 60 साइन 60 साइन 30 सॉरी ये। अब एक्सेलरेशन दोनों का डाउनवर्ड है जी। अब देखें रिलेटिव लगाएं, रिलेटिव लगाने का मतलब किसी एक को रेस्ट में करें फिर दूसरे को ऑब्जर्व करें, तो जरा हम एक को रोक देते हैं, ए को, और ए के रेस्ट, ए को रोक के फिर बी को ऑब्जर्व कर रहे हैं। तो ए को अगर मुझे रोकना है तो वेलोसिटीज भी जीरो करनी है और एक्सेलरेशन भी जीरो करना है, तो इसका अपवर्ड जी ऐड कर दिया इसके एक्सेलरेशन में, ताकि इसका ओवरऑल एक्सेलरेशन जी आ जाए, उस जीरो आ जाए। तो सेम एक्सेलरेशन से इसको भी ऐड करना पड़ेगा, रिलेटिव लगा रहे हैं। ऐसे ही वेलोसिटी के लिए इसकी वेलोसिटी इस तरफ है 60 रूट थ्री बाई टू, तो इसकी वेलोसिटी में इस तरफ हमने ऐड कर दिया 30 रूट थ्री। वर्टिकल वेलोसिटी है इसकी 30, डाउनवर्ड ऐड कर दिया वेलोसिटी में 30। रिलेटिव के लिए कुछ इस तरह से भी रिलेटिव लगा सकते हैं कि कंप्लीटली रेस्ट में लाने के लिए एक्सेलरेशन भी जीरो कर दो, वेलोसिटीज भी जीरो कर दो, तो सेम चीज हर किसी क्वांटिटी के अंदर ऐड हो जाएगी। तो इसके भी एक्सेलरेशन में जी ऐड हो गया अपवर्ड, इसकी भी हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी में ऐड हो गया 30 रूट थ्री, इसकी भी वर्टिकल वेलोसिटी में ऐड हो गया डाउनवर्ड 30।
तो अब ये मोशन किस तरह का दिखेगा? तो मोशन कुछ इस तरह से हो गया कि ए तो रेस्ट में आ गया, बी जो है इसका रिलेटिव एक्सेलरेशन तो जीरो हो गया, हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी जो है बी की वो हो गई 50 cos alpha plus 30 root three. Vertical velocity हो गई इसकी 50 साइन अल्फा, डाउनवर्ड है इसलिए माइनस थर्टी, ये हो गई बी की वेलोसिटी, एक्सेलरेशन रिलेटिव जीरो आ गया। तो इस तरह का मोशन इसका हो रहा है। अब इस मोशन में अगर बी को रेस्ट में किया हुआ है, ए अगर कोलाइड हो रहा है तो कोलाइड तभी हो सकता है जब इसकी रिजल्टेंट वेलोसिटी इस तरफ ए की तरफ हो, वर्टिकल में नहीं होनी चाहिए। तो इसका मतलब ये वाला टर्म कितना हो, जीरो। तो अगर वर्टिकल वेलोसिटी का टर्म रिलेटिव का जीरो आ गया तो ये हॉरिजॉन्टल में जाएगा, जाके कोलाइड हो जाएगा। तो इस टर्म को जीरो करेंगे तो साइन अल्फा की वैल्यू आ जाएगी थर्टी बाई फिफ्टी, तो ये आ गया थ्री बाई फाइव। तो alpha equals to sine inverse three by five, ये अल्फा की वैल्यू आनी चाहिए sine inverse three by five. तो sine inverse three by five ये सेकंड ऑप्शन अपना करेक्ट होता है इसमें, ठीक है। इसके सेकंड क्वेश्चन पे चलते हैं। सेकंड क्वेश्चन में यही डेटा काम में आना है तो इसी को यूज करते हैं दोबारा से। तो सेकंड क्वेश्चन में क्या बोला है, पूरी डिटेल ऊपर वाली वही है, कितने टाइम के बाद ये कोलाइड होंगे वो पूछा हुआ है। तो आते हैं कोलाइड कितने टाइम के बाद होंगे, तो यहां से यहां तक की डिस्टेंस है ये हंड्रेड, तो ये हंड्रेड मीटर डिस्टेंस ट्रेवल करने में कितना टाइम लगेगा वो टाइम पूछा हुआ है। तो टाइम हम बोल सकते हैं डिस्प्लेसमेंट अपॉन इस डायरेक्शन में velocity 50 cos alpha, sine alpha अगर थ्री बाई फाइव है, कॉस अल्फा फोर बाई फाइव आ जाएगा, कैलकुलेट करके देखेंगे तो। तो ये आ गया 50 साइन अल्फा को लिख दिया मैंने परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस से, उसको लिखना है बेस अपॉन हाइपोटेनियस, तो बेस की वैल्यू हो जाएगी फाइव स्क्वायर थ्री स्क्वायर का रूट माइनस फोर, माइनस लिया five square minus three square का रूट डिवाइड बाय फाइव, ये कॉस और प्लस वैल्यू थी एक थर्टी रूट थ्री, ठीक है। इतना टाइम इसको लगना है, कैंसिल हुआ टेन, तो टी की वैल्यू आ गई हंड्रेड बाय फोर्टी प्लस इसको वन पॉइंट सेवन थ्री लिख दें तो फिफ्टी वन के अराउंड ये वैल्यू आ जाएगी, फिफ्टी वन से थोड़ा ज्यादा ही, फिफ्टी वन फिफ्टी टू के अराउंड ये वैल्यू आ रही है। तो ये हो गया लगभग hundred divide by ninety two, approximate value निकाली है अपन ने। अब जरा ऑप्शन देखते हैं, अगर आगे सही से कैलकुलेशन करना है कि इसी से काम चल जाएगा। तो ऑप्शंस है 1.09, 9.01, 2 और 6। तो ये आंसर जो लग रहा है वन के क्लोज लग रहा है, एक सेकंड से थोड़ा सा ज्यादा आएगा, तो जो कोलिजन का टाइम होगा वो अपना आ जाएगा फर्स्ट ऑप्शन 1.09 सेकंड। सेकंड हो गया। नेक्स्ट पैराग्राफ पे चलते हैं।
नेक्स्ट पैराग्राफ में एक अरेंजमेंट शो किया हुआ है, ये रहा अरेंजमेंट, और इसमें M1 है, M1 है 4 kg और दूसरे ब्लॉक से कनेक्टेड है 6 kg से, जो मासलेस स्ट्रिंग पुली के ऊपर से पास हो रहा है, मासलेस और फ्रिक्शनलेस पुली के ऊपर से। इनिशियली 4 kg का जो ऑब्जेक्ट है वो फ्लोर के कांटेक्ट में और 6 kg को रेस्ट में किया हुआ है 9 मीटर हाइट पे। टी इक्वल्स टू 0 पर 6 kg को रिलीज कर दिया, इस वाली सिचुएशन से रिलीज कर दिया, तो क्या होगा, ये नीचे आएगा, ये ऊपर जाएगा। तो पहले पार्ट में क्या पूछा हुआ है, speed of 4 kg block just when 6 kg object hit the floor. तो ये फ्लोर से हिट करेगा उस टाइम पर इस पर कितना वेलोसिटी होगा, तो एक्चुअल में स्पीड तो दोनों की सेम ही है, मैग्नीट्यूड ही पूछा हुआ है क्योंकि ऑप्शंस में कोई साइन है नहीं। तो ये ऊपर गया, ये नीचे गया, तो ये 9 मीटर नीचे जाएगा, 9 मीटर ऊपर जाएगा। वर्क एनर्जी थ्योरम लगा दो, total work done by gravity 6 पे तो आ जाएगा m g h, 9 metre नीचे गया, ठीक है, 4 के जी 9 मीटर आ जाएगा ऊपर, m g h. Total work done equals to change in kinetic energy, दोनों की स्पीड सेम है, इनिशियली जीरो था दोनों की स्पीड, तो फाइनल जो आ जाएगी वैल्यू वो लिख सकता हूँ हाफ, दोनों का मास सेम वेलोसिटी है ना दोनों की, तो साथ में लिख दिया हाफ एम वी स्क्वायर, ये आ जाएगा। 10 इधर आया, 10 से तो पूरा 10 कैंसिल कर दो, और 6 into four minus nine into four हो जाएगा 2 इंटू नाइन, तो ये आ गया 2 into nine into two equals to V square. So V की वैल्यू आ गई 36 का रूट, 36 का रूट कितना हो गया 6, तो इसकी वेलोसिटी आ जाएगी 6 मीटर पर सेकंड के बराबर। तो ये हो गया अपना फर्स्ट पार्ट, 6 मीटर पर सेकंड इसकी वेलोसिटी है। फॉर द सेकंड पार्ट में, सेकंड पार्ट में पूछा हुआ है, इसी को डेटा को यूज कर रहे हैं एक बार। तो सेकंड पार्ट में पूछा हुआ है कि मैक्सिमम हाइट फ्लोर से 4 केजी कितना ऊपर जाएगा। तो देखिए 4 केजी की इतनी वेलोसिटी आ चुकी है जब ये फ्लोर से हिट किया, अब ये फ्लोर से हिट हो गया, अब इसके वहां पे ये रेस्ट में आ गया, अब ये कुछ वेलोसिटी थी वहां तक इसकी 6 मीटर पर सेकंड, तो उस वेलोसिटी की वजह से क्या होगा, ये कुछ ऊपर जाएगा और मैक्सिमम हाइट अटेंड करेगा, मैक्सिमम हाइट पे क्या होगा, इसकी वेलोसिटी जीरो हो जाएगी, ठीक है। ये अगर ये बाउंस भी हो गया तो भी क्या होगा, टेंशन तो जीरो हो गई। अब ये फ्री ग्रेविटी के अंदर फ्रीली ऊपर की ओर जा रहा है 6 मीटर पर सेकंड से, तो फर्दर कितनी हाइट और जाएगा, तो मैक्सिमम हाइट और क्या बोल सकते हैं, V square final velocity zero equal to U square plus two A S use कर रहे हैं। फाइनली वेलोसिटी जीरो, इनिशियल 6 है, स्क्वायर 36 प्लस 2, जी की वैल्यू माइनस टेन है, कितनी हाइट और जा रहा है, तो ये आ जाएगा 1.8 मीटर, सही है, 36 by 20, 18 by 10, 1.8 metre extra और जाएगा। 9 पहले चला चुका है, चल चुका है, तो मैक्सिमम हाइट हो गई उसकी 9 प्लस 1.8, तो 10.8 मीटर इसकी मैक्सिमम हाइट, ठीक है, तो 10.8 मीटर मैक्सिमम हाइट तक जाएगा। आगे बढ़े तो section B more than one correct में पहले क्वेश्चन पे आते हैं। वेलोसिटी एक पार्टिकल का किसी भी टाइम टी पर जो डिस्टेंस ट्रेवल करेगा x, उसके साथ गिवन ग्राफ, इक्वेशन गिवन है a x plus b, a positive बोल रखा है, b की वैल्यू है ए बाई टू से कम, तो कौन सा स्टेटमेंट इसके लिए ट्रू होगा? x बराबर जीरो पर टी जीरो बोल रखा है। तो देखिए पहले ऑप्शन में क्या बोल रखा है कि displacement of a particle at time t, किसी भी टी टाइम पर डिस्प्लेसमेंट, तो वेलोसिटी गिवन है हमें, वेलोसिटी है v equals to a x plus b, हमें डिस्प्लेसमेंट पूछा है तो वेलोसिटी से डिस्प्लेसमेंट, तो वेलोसिटी को लिख दिया dx by dt, t इधर ले गए, x वाला टर्म इधर ले जाएंगे तो dx by a x plus b होगा, इंटीग्रेट भी कर देता हूं साथ साथ, तो इंटीग्रेशन हो जाएगा log a x plus b, और जो x के साथ मल्टीप्लाई हो रहा है वो डिवाइड में आ गया, और लिमिट रखना बाकी है, और इधर जो dt आएगा उसका इंटीग्रेशन t है। तो शुरुआत में बोल रखा है कि x zero है t zero पर और t time पर कुछ x है, ये रिलेशन आ गया। अब लिमिट रख देते हैं एक बार, तो लिमिट रखा, लॉग के अंदर लिमिट रखेंगे तो a x रखा पहले तो, फिर b zero रखा तो b बचा, तो log a minus log b को log by a by b लिख दिया, और इधर आ गया dt का इंटीग्रेशन t। a को इधर ले गए पहले at, फिर log को इधर ले गए एक्सपोनेंशियल, इधर बच गया a by b x plus one, divide कर दिया b से, वन इधर गया तो ये आ गया e raise to power a t minus one, बाद में b by a आ गया और आ गया, तो ये आ गया x as a function of time. तो ऑप्शन जो है फर्स्ट ऑप्शन ये कुछ इसी तरह से है, ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट है अपना। सेकंड ऑप्शन में पार्टिकल विल एक्सपीरियंस रिटार्डेशन, अच्छा बाकी और पार्ट है जो है पार्टिकल जो है रेस्ट में है टी इक्वल्स टू जीरो पर, तो इसके लिए एक्सेलरेशन कैलकुलेट करना है, इसके लिए वेलोसिटी को ही चेक करना है, और इसके लिए भी एक्सेलरेशन चेक करना है, तो इसकी फर्दर अपन को जरूरत नहीं है। तो आगे बढ़ते हैं, आंसर फर्स्ट तो ठीक है। अगले में रिटार्डेशन फील करेगा तो एक्सेलरेशन के लिए वेलोसिटी को डिफरेंशिएट कर दिया जो था ए एक्स प्लस बी, तो वेलोसिटी या एक्सेलरेशन के लिए लिखूंगा v d v by d x, तो v d v by d x लिख दिया, v या v को v रहने दो अभी, d x by d t इसको डिफरेंशिएट किया तो ये केवल a आएगा, ये एक्सेलरेशन, तो एक्सेलरेशन की value a into v, a constant जो पॉजिटिव कांस्टेंट है, a अगर पॉजिटिव कांस्टेंट है तो टर्म पॉजिटिव, तो जो वेलोसिटी का साइन है सेम साइन एक्सेलरेशन का आएगा। तो अगर वेलोसिटी और एक्सेलरेशन का साइन साइन सेम है तो रिटार्डेशन नहीं होगा, चाहे बी कुछ भी हो। तो सेकंड अपना गलत है। Particle will be at rest at t equals to zero, तो t equals to zero रखा, t equals to zero पर x zero है, वेलोसिटी जो है वो आ गया, x zero रख दिया b के बराबर, तो रेस्ट में रहेगा। अगर b की वैल्यू जीरो है तो रेस्ट में आ जाएगा, लेकिन b के लिए कुछ नहीं बोल रखा, वो ये इससे कम है तो कुछ भी हो सकता है, इसका इनिशियल वेलोसिटी वो जीरो नहीं बोल सकता। Motion of particle is under constant acceleration, तो एक्सेलरेशन वेलोसिटी वेरिएबल, तो एक्सेलरेशन कांस्टेंट नहीं है, वेरिएबल है। तो बाकी आगे के जो ऑप्शंस है वो सारे करेक्ट रॉन्ग है, केवल फर्स्ट ऑप्शन अपना करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। एक पार्टिकल प्रोजेक्ट किया हॉरिजॉन्टल से, ग्राउंड से थीटा एंगल पर, वेलोसिटी u, same plane में एक हॉरिजॉन्टल एक्सेलरेशन भी है a, वो एग्जिस्ट कर रहा है। तो प्रोजेक्टाइल मोशन, सॉरी पार्टिकल जो है वो रिटर्न कर रहा है पॉइंट ऑफ प्रोजेक्शन पे, तो टाइम ऑफ फ्लाइट बताना है। तो देखें यहां से प्रोजेक्ट किया इसको, और प्रोजेक्टाइल मोशन में एक तो मोशन ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन डाउनवर्ड, एक हॉरिजॉन्टल एक्सेलरेशन है ए, तो इसका मतलब नेट एक्सेलरेशन जो आएगा वो एक कांस्टेंट वैल्यू आएगा। कांस्टेंट एक्सेलरेशन है तो पाथ तो पैराबोलिक ही होगा, लेकिन अगर उसी पॉइंट पे वापस आना है तो पैराबोलिक में वापस नहीं आ सकता, वो स्ट्रेट लाइन में होगा। तो यहां पर हम बोल सकते हैं कि कुछ इस तरह से गया होगा जाके वापस आ गया, ठीक, ये इसका मोशन हम बोल सकते हैं। तो इस तरह के मोशन में यहां तक कहीं तक गया और जाके वापस आया, तो इसमें y में भी हम डिस्प्लेसमेंट जीरो कर सकते हैं, x में भी डिस्प्लेसमेंट जीरो कर सकते हैं। ये इसकी वेलोसिटी u, एंगल थीटा, उधर से ले लो थीटा, तो इधर की वेलोसिटी आ गई u cos theta, vertical velocity आ गई u sin theta. तो y में डिस्प्लेसमेंट जीरो कर दिया, y में डिस्प्लेसमेंट जीरो किया तो s equals to u t plus half a t square, zero equals to u t plus half a t square. तो इससे t की वैल्यू जो आ रही है वो आ गई two u y upon a y के बराबर। Y में वेलोसिटी है sin थीटा, y में एक्सेलरेशन है g। सिमिलरली x से भी कैलकुलेट कर सकते थे, तो x से कैलकुलेट करें तो वही s equals u t plus half a t square, तो t की वैल्यू आ जाएगी two u y a x, sorry, तो x में वेलोसिटी है u sin u cos theta और x में एक्सेलरेशन है a। तो अगर y से कैलकुलेट करेंगे तो two u sin theta upon g, और अगर x से कैलकुलेट करें तो two u cos theta upon a। तो अपना फर्स्ट और थर्ड जो है वो इसमें करेक्ट हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सेकंड में। नेक्स्ट में चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर थर्ड में मोशन एक पार्टिकल का जो मास m है, कुछ गिवन है कि इस तरह से है कि x equal to zero है टाइम जीरो से पहले, तो जीरो से पहले पार्टिकल रेस्ट में ही है। फिर उसके बाद a sine four pi t है zero to one by four second में, जीरो रख के देखेंगे जीरो पे ही है, वन बाई फोर रख के देखेंगे पाई वापस से जीरो आ जाएगा, तो वहीं वापस आ रहा है, इसका मतलब ये पार्टिकल यहां से आगे गया और जाके वापस यहीं पे रुक गया x equal to zero. और मैक्सिमम कितना गया तो ए तक गया होगा, मैक्सिमम ए तक गया होगा। या फिर अगर पोजीशन टाइम ग्राफ बनाए तो पोजीशन टाइम ग्राफ कुछ इस तरह से, फिर वापस से जीरो हो गया इस तरह से। अब क्या क्या पूछा है उस पर आते हैं जरा, कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। पहले हम बोल रखा है कि force T equals to one by eight पर minus sixteen pi square M A है, वन बाई एट पर फोर्स कैलकुलेट करता है, तो फोर्स कैलकुलेट करने के लिए उसको दो बार डिफरेंशिएट कर दें, एक्सेलरेशन इंटू मास लिख देंगे, तो जरा डिफरेंशिएट करते हैं। पहली बार डिफरेंशिएट किया, x equals to था a sine four pi t, ये था, ये था, तो इसको डिफरेंशिएट किया, पहली बार डिफरेंशिएट किया तो वेलोसिटी आ गया four pi a cos four pi t, ठीक। फर्दर डिफरेंशिएट किया, एक्सेलरेशन कॉस का differentiate minus sine, four pi का स्क्वायर आ जाएगा सिक्सटीन पाई स्क्वायर और साइन फोर पाई टी, ये आ गया। वन बाई एट पे पूछा है तो वन बाई एट रखने पर ये साइन पाई बाई टू रह जाएगा, वन हो जाएगा, तो एक्सेलरेशन इसका आ जाएगा सिक्सटीन पाई स्क्वायर ए भी है यहाँ पे माइनस का। एक्सेलरेशन आ गया, इंटू मास करोगे फोर्स आ जाएगा, तो फोर्स दे रखा है minus sixteen pi square A into M first, ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट में बोल रखा है कि पार्टिकल जो है उस पे इंपल्स लग रहा है four pi square M A का at instant of zero and one by four. Impulse मतलब सडनली वेलोसिटी में कुछ चेंज हुआ होगा जीरो पे, तो चेंज इन मोमेंटम जो है उसको बोलेंगे। तो जरा वेलोसिटीज देखते हैं इसकी, वेलोसिटी टी इक्वल्स टू जीरो पर, जीरो से पहले तो वेलोसिटी जीरो है क्योंकि पोजीशन थ्रू आउट जीरो है, तो वेलोसिटी पहले जीरो थी और suddenly velocity t equals to zero रखा, ये वन हो गया तो फोर पाई ए, और t equals to one by four रखा तो वन बाई फोर रखेंगे तो फिर से ये टर्म माइनस वन हो जाएगा, वेलोसिटी हो जाएगी फोर पाई ए माइनस का। और इसके बाद वेलोसिटी सडनली जीरो भी होगी क्योंकि कांस्टेंट है, तो इसके बोल सकते हैं प्लस पे और जीरो माइनस पे इसकी वेलोसिटी थी जीरो, और सिमिलरली ये माइनस पे है और t equals to one by four plus पे बाद में इसकी वेलोसिटी है जीरो।
तो मोमेंटम में चेंज क्या लिखेंगे, change in velocity into mass लिख सकता हूं, मोमेंटम में चेंज जिसको इंपल्स बोल रहे हैं। तो यहां से इंपल्स की वैल्यू आ जाएगी फोर पाई ए इंटू एम के बराबर, दोनों के अंदर ही, दोनों ही कंडीशन। तो ये जो इंपल्स की वैल्यू है वो यहाँ पे गिवन है four pi square M A के बराबर। तो इंपल्स की वैल्यू, तो इंपल्स की वैल्यू फोर पाई ए एम आ रहा है, जबकि four pi square M A दे रखा है, जो गलत है, सेकंड ऑप्शन गलत है। थर्ड बोल रखा है कि पार्टिकल पे कांस्टेंट फोर्स एक्ट नहीं कर रहा, तो एक्सेलरेशन जो आ रहा है वो वेरिएबल है, वेरिएबल है तो फोर्स कांस्टेंट है नहीं, तो ये सही है, कांस्टेंट फोर्स नहीं एक्ट कर रहा। Particle is not acted upon by a constant any force, तो कोई फोर्स की ऐसा तो नहीं है, एक्सेलरेशन वेरी हो रहा है तो फोर्स तो लग रहा है, तो इसलिए फोर्थ ऑप्शन करेक्ट नहीं है। तो ऑप्शन करेक्ट हो रहा है अपने फर्स्ट एंड थर्ड। नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में एक बॉडी मास m1 है, वो इस इंक्लाइन पे है, थीटा एंगल है, और मास m2 से कनेक्टेड है जो स्ट्रिंग के ऊपर से पास हो रहा है। कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन m1 और स्लोप के बीच में म्यू है, तो कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है? तो यहाँ पे फ्रिक्शन दे रखा है। अब ऑप्शंस क्या क्या बोल रखे हैं, बॉडी अपवर्ड कब मूव करेगी और डाउनवर्ड कब मूव करेगी, वो सिचुएशन है। तो यहीं पे देख लेते हैं दोनों सिचुएशन को। तो mg तो आगे लगेगा इस पे, इस पर mg downward लगेगा, टेंशन इस पे पीछे लग ही रहा है, इस पे टेंशन, टेंशन जो है अपवर्ड लग रहा होगा। अब नॉर्मल की जो वैल्यू आ जाएगी वो यहां से आ जाएगी mg cos theta से, इससे स्टैटिक मैक्सिमम की वैल्यू आ जाएगी म्यू एन, तो वो आ गई mu M G cos theta. मतलब इतना मैक्सिमम फ्रिक्शन लगेगा जहां तक ये रेस्ट में रह सकता है, उसके बाद मोशन में आ जाएगा। अब अगर इसको डाउनवर्ड आना है, या पहले अपवर्ड ले लेते हैं, अगर ये अपवर्ड जा रहा होगा तो फ्रिक्शन लगेगा पीछे, static maximum just limiting condition में। तो जो mg है वो t के बराबर और ये वाला इन दोनों फोर्सेस के बराबर, तो अगर इसको मूव करवाना है तो बोल सकता हूं कि ये mg जो है इन दोनों फोर्सेस को ओवरकम कर रहा होगा ताकि ये ऊपर आ जाए। तो उस वाली सिचुएशन में मैं लिख सकता हूं कि जो m2g है वो ग्रेटर होना चाहिए m1g sine theta plus mu m g, mu m one g cos theta. ये कंडीशन आ गई अगर इसको अपवर्ड मूव करना है तो। और अगर इसको डाउनवर्ड मूव करना है तो अगर ये डाउनवर्ड मूव कर रहा होगा तो उस वाली सिचुएशन में इस पे आगे की ओर m one g sine theta और आगे की ओर मूव कर रहा है, पीछे की ओर फ्रिक्शन लग जाएगा m two g m one g sorry cos theta और पीछे की ओर रिटेंशन फोर्स, और ये इस पे वैसे के वैसे फोर्सेस है। तो नीचे आएगा तो ये वाला फोर्स ज्यादा होना चाहिए इन फोर्सेस से, टी से इससे, और टी की वैल्यू इससे ज्यादा है। तो मैं बोल सकता हूं कि जो m one g sine theta है ये ग्रेटर होना चाहिए या इक्वल होना चाहिए m one g sine theta sorry cos theta plus m two g से, मतलब दोनों जो पीछे की ओर रोकना चाह रहे हैं उन फोर्सेस के सम के बराबर। तो ये दो कंडीशंस आ रही है, ठीक है। इसके अकॉर्डिंग ऑप्शंस देखते हैं। कंपेयर किया हुआ है m2 को, तो m2 की वैल्यू यहां से तो आ रही है m2 greater than m1 sine theta plus mu cos theta. अगर इसको ऊपर की ओर अपवर्ड मोशन, और अगर डाउन है तो डाउन वाले मोशन में m1g को रहने दो, इसको इधर ले जाओ, तो m2g को सॉरी ये वैल्यू m1 common ले लिया, sine theta minus mu cos theta, ये यहाँ पे म्यू है, ये होनी चाहिए, ठीक है। तो ये दो कंडीशंस है, तो इनके अकॉर्डिंग देखते हैं। पहले ऑप्शन में बोल रखा है कि m2 m1 sin theta से अगर कम है तो बॉडी अपवर्ड जाएगी, तो सिचुएशन ये नहीं है, आपके लिए ये कंडीशन है। M2 अगर m1 sin theta m1 sin theta plus mu cos theta इस वाले टर्म से ज्यादा होगी तो अप मूव करेगी, तो सही है, सेकंड ऑप्शन करेक्ट। अब थर्ड, अगर m2 plus तो अप गलत है, m2 जो है वो कम होगा अगर इससे, ये वाला टर्म रहा, ये टर्म, तो अगर m2 इससे कम है तो body down to the incline जाएगी, सही है। तो फोर्थ ऑप्शन, सेकंड और फोर्थ जो है वो अपना करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव। फाइव में पोटेंशियल एनर्जी एक पार्टिकल की एक सिस्टम में गिवन है hundred minus five x plus hundred x square, और जिसमें u और x ऐसा यूनिट में दे रखा है, मास गिवन है, मैग्नीट्यूड ऑफ एक्सेलरेशन बताना है कितना है। पोटेंशियल एनर्जी से एक्सेलरेशन कैसे निकालें, तो पहले फोर्स निकाल लें जिस फोर्स की वजह से पोटेंशियल एनर्जी है, और फोर्स बाय मास कर देंगे एक्सेलरेशन आ जाएगा। तो डिफरेंशिएट किया, du by D x का नेगेटिव, ये होता है अपना कंजर्वेटिव फोर्स। तो फोर्स की वैल्यू आ गई इसके डिफरेंशिएशन से 100 का जीरो, माइनस फाइव एक्स का फाइव, माइनस इधर था ही पहले से, प्लस हंड्रेड एक्स स्क्वायर का टू हंड्रेड एक्स, वो प्लस का था लेकिन एक माइनस यहां से आ गया। ये फोर्स की वैल्यू आ गई, फोर्स बाय मास कर दो तो एक्सेलरेशन की वैल्यू आ जाएगी। मास था इसका पॉइंट वन, पॉइंट वन से डिवाइड किया तो ये आ गया फिफ्टी, माइनस पॉइंट वन से डिवाइड किया टू थाउजेंड एक्स।
ये आ गया एक्सेलरेशन का वैल्यू। अब इसमें एक्सेलरेशन कब पूछा हुआ है, 0.05 मीटर फ्रॉम ओरिजिन, मतलब x इक्वल्स टू 0 से 0.05 पे। मीन पोजीशन भी पूछा हुआ है, मीन पोजीशन मतलब जहां पे फोर्स जीरो है इस वाली पोजीशन से भी, तो मीन पोजीशन भी एक बार कैलकुलेट कर लेते हैं जहां पे फोर्स जीरो है। तो फोर्स जीरो किया तो x की वैल्यू आ गई five by two, two point five, zero zero, तो सेंटीमीटर में लिख देता हूं एक बार मैं इसको, तो इतना सेंटीमीटर पे ये हो जाएगा फोर्स की वैल्यू जीरो। फोर जीरो से पूछा हुआ है और पोजीशन पे, और ये दे रखा है एक तरह से 0.05 मीटर मतलब 5 सेंटीमीटर ही हो गया, तो इसको 5 सेंटीमीटर लेके चल लेंगे, 5 सेंटीमीटर लेने लेके चलेंगे, सारे 5 सेंटीमीटर ही दे रखे हैं, ठीक है। तो अब जरा वैल्यूज निकालते हैं। 5 सेंटीमीटर ओरिजिन से पूछा हुआ है तो x की जगह 0.5 रख दूं, 0.05, तो x की जगह 0.05 रखा तो एक्सेलरेशन 0.05, दो जीरो कैंसिल हो जाएंगे, 20, 0.05 तो 5 रह गया, 100, तो ये आ जाएगा माइनस फिफ्टी, ठीक है। मैग्नीट्यूड ही पूछा था, ये आ भी रहा है स्क्वायर। और अगर दूसरी साइड भी आ जाए, दो ऑप्शन दे रखे हैं, तो दूसरा चेक करने के लिए क्या है कि इसके दूसरे साइड ले लो नेगेटिव साइन, तो अगर ये नेगेटिव साइन के साथ आएगा तो ये प्लस हो जाएगा, 100 प्लस 150 भी हो जाएगा, तो प्लस माइनस दोनों साइन ले लिए तो 150 मीटर पर सेकंड। तो दो एक्सेलरेशन पॉसिबल है। कौन कौन से आ गए, 50 भी आ गया और 150 भी आ गया। अब जरा मीन पोजीशन से देखते हैं, मीन पोजीशन है 2.5, तो वो पोजीशन बता रखी है वो 2.5 से प्लस और माइनस, तो ये 7.5 पे पूछा हुआ है और माइनस 2.5 पे पूछा हुआ है, इसे 5 सेंटीमीटर दोनों तरफ बोल सकते हैं। तो वहां पे फोर्स की वैल्यू, एक्सेलरेशन की वैल्यू कैलकुलेट करें तो एक्सेलरेशन की वैल्यू आ गई, यहाँ पे 7.5 रखेंगे तो ये आ जाएगा 7.5, 7.5 इंटू टू, तो आ गया 15, 150 माइनस 5, और वो 150 आया था प्लस का, तो 100 आ जाएगा इस वाली सिचुएशन में, ठीक है, माइनस का। और 2.5 माइनस का लेंगे तो प्लस का हो जाएगा ओवरऑल 2.5 इंटू टू फिफ्टी और 50 100, 100 भी आ जाएगा, ठीक है। तो 7.5 पे दोबारा चेक कर लेते हैं, 7.5 पे तो वो आ गया था 150 माइनस का प्लस 100, ठीक है। तो 0.05 पे एक्सेलरेशन क्या आ गया मीन पोजीशन से 100 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, 200 आएगा नहीं, दोनों जगह 100 आ रहा है, ठीक। तो फर्स्ट, सेकंड और थर्ड ऑप्शन इसमें करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन में एक इंजन, इंजन जो है वो कांस्टेंट पावर सप्लाई कर रहा है एक एम मास को जो रेस्ट से स्टार्ट कर रहा है, तो किसी टी टाइम पर इनमें पूछा हुआ क्या रिलेशन होगा। तो अगर पावर कांस्टेंट है तो मास इंटू एक्सेलरेशन लिख दूं और एक्सेलरेशन को एक बार dv by D T लिख रहा हूं इंटू we लिख रहा हूं, ताकि हम टाइम पे डिपेंडेंसी चेक कर सके वेलोसिटी की और डिस्प्लेसमेंट की। तो P constant, P by M एक कांस्टेंट हो गया, dt इधर ले जाएंगे, इंटीग्रेशन t होगा, m चला गया था, v का integration v square by two होगा, limit t equals to zero पर वेलोसिटी जीरो भी है, तो ये सेम रिलेशन आना है लिमिट रखने के बाद भी। तो टू पी बाई एम एक कांस्टेंट और t root, तो वेलोसिटी रूट टी के प्रोपोर्शनल है, ठीक है, सही है। फिर डिस्प्लेसमेंट भी पूछा है तो इसको dx by D T लिखा, dx by D T और x का इंटीग्रेशन किया है x dx का, और इधर ये कांस्टेंट, ये t की पावर हाफ है, इंटीग्रेशन करना है, dx आएगा इधर, तो हाफ का इंटीग्रेशन आ जाएगा, पावर वन ऐड किया, ये जीरो पर डिस्प्लेसमेंट जीरो, तो लिमिट रखने पे भी यही क्वांटिटी आनी है। तो ये आ रहा है t की पावर थ्री बाई टू के प्रोपोर्शनल, तो ये प्रोपोर्शनल भी आ जाएगा। और ये बोल रखा है displacement proportional to root P by M, root P by M भी दिख रहा है, ये रहा टर्म, तो रूट पी बाई एम के प्रोपोर्शनल भी है। वेलोसिटी रूट पी के प्रोपोर्शनल और वेलोसिटी यहाँ पे रूट पी के प्रोपोर्शनल भी है, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग अपना first, second, third, fourth, sorry inversely proportional है, फर्स्ट गलत हो जाएगा, बाकी प्रोपोर्शनल थे, ठीक है। तो सेकंड, थर्ड, फोर्थ इसमें अपने करेक्ट हो जाएंगे। नेक्स्ट सेक्शन डी पे, डी के अंदर इंटीजर क्वेश्चन है, तो इसमें फर्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। इसमें एक हाइपोथेटिकल एक्सपेरिमेंटल कंडीशन दे रखी है जिसमें यंग्स फॉर्मूला कुछ डेराइव किया हुआ है, कॉस थीटा टी की power x dot tau by L cube, जहां वाई यंग्स मॉडुलस बोल रखा है, टी टाइम पीरियड बोल रखा है, टॉर्क बोल रखा है, एल लेंथ बोल रखा है, तो एक्स क्या है वो फाइंड करना है। तो देखें यंग्स मॉडुलस जो है वो होता है, यूनिट उसकी आती है न्यूटन पर मीटर स्क्वायर में, तो इधर डायमेंशन जो है वो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, ये यंग्स मॉडुलस की डायमेंशन लिख दी। कॉस थीटा डायमेंशनलेस, टी है टाइम पीरियड, तो टी की पावर आ गया वो होता है एक्स, टॉर्क होता है फोर्स इनटू मीटर, तो ये आ गया M L T minus two into metre L, और बाय एल, एल लेंथ बोल रखा है एल क्यूब। तो डायमेंशनली चेक करें, ये डायमेंशन कैंसिल हो रहा है ओवरऑल, और ये एल स्क्वायर भी पूरा का पूरा डायमेंशन कैंसिल हो गया, तो कोई वैल्यू नहीं बची, मतलब इधर जीरो रह गया, टी की पावर x equal to zero, तो एक्स की वैल्यू जीरो है, तो टाइम पीरियड पे डिपेंडेंट नहीं है, जीरो इसका आंसर आ जाएगा फर्स्ट का। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन में एंगल बिटवीन वेक्टर की अगर इन दोनों वेक्टर्स के बीच में एंगल एक्यूट एंगल है तो सी की मैक्सिमम वैल्यू क्या हो सकती है? तो दो वेक्टर्स के बीच में एंगल हम कैलकुलेट करते हैं, cos theta equals to A dot B upon A B. अब अगर एंगल एक्यूट है, इसका मतलब cos theta, theta की वैल्यू 0 टू 90 अगर है, जस्ट 90 तक ले लें अगर, तो ये वैल्यू पूरी वैल्यू पॉजिटिव है, और अगर ग्रेटर देन 90 हो गया तो ये वैल्यू नेगेटिव आ जाएगी। तो उसको बोल सकता हूँ कि ये वैल्यू ग्रेटर देन 0 होनी चाहिए। और ये तो मैग्नीट्यूड है, पॉजिटिव रहेंगे, उसको 0 भेज दिया, तो दोनों का डॉट किया, वो आ गया 2, जे में है नहीं value, minus C, I dot I किया 1, जे डॉट जे है नहीं, के डॉट के 1 किया, माइनस सी रह गया, और ये वैल्यू 0 से ज्यादा, it means सी की वैल्यू 2 से कम, जस्ट इक्वल भी बोल सकते हैं, वैसे तो इक्वल मिनिमम एक्यूट एंगल बोल रखा है, राइट एंगल नहीं है, तो सी की वैल्यू 2 से कम होनी चाहिए। अब 2 से कम वैसे तो क्या लिखना चाहिए, 1.9999, राउंड ऑफ करेंगे तो कितना आ गया, वो 2 के बराबर आ गया। तो जो सी की वैल्यू है वो 2 आ जाएगी maximum value. Next third, third में एक 5 न्यूटन वेट का एक ब्लॉक है जिसको वॉल के अगेंस्ट 12 न्यूटन का फोर्स लगा के पुश किया हुआ है। Coefficient of friction between the block and wall, wall and block is mu 0.6। Magnitude बताना है फोर्स का जो वॉल ब्लॉक पे लगा रहा होगा। तो वॉल ने ब्लॉक पे कितना फोर्स लगाया कैलकुलेट करना है। तो देखिए इस पे डाउनवर्ड वेट लगा हुआ है 5 न्यूटन का। अपवर्ड फ्रिक्शन अगर रेस्ट में है, अगर रेस्ट में है तो स्टैटिक, तो उस स्टैटिक की वैल्यू कितनी होगी, यहां से वेट के बराबर रेस्ट में है तो, और वैसे स्टैटिक मैक्सिमम कितना हो सकता है, म्यू एन। यहां से नॉर्मल लगा हुआ है, नॉर्मल की वैल्यू इस वेट को बैलेंस कर रहा है फोर्स को 12 न्यूटन, तो ये 0.6 इंटू ट्वेल्व और ये आ जाएगा 7.2 न्यूटन। इसका मतलब मैक्सिमम 7.2 तक लग सकता है, लेकिन अभी रिक्वायर्ड कितना है 5 न्यूटन, सही है। इसका मतलब फ्रिक्शन फोर्स की वैल्यू 5 न्यूटन है। और पूछा हुआ है कि नेट फोर्स कितना लगा रहा होगा वॉल इस पे, तो नॉर्मल भी लगाया 12 न्यूटन का, वॉल नहीं लगाया, फ्रिक्शन भी लगाया, वॉल नहीं, तो नेट फोर्स जो इनका रिजल्टेंट आ जाएगा 12 स्क्वायर प्लस 5 स्क्वायर का रूट, 144 प्लस 25 169 का रूट 13, तो 13 न्यूटन का यहाँ पे बॉल ने इस पे फोर्स लगाया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें, तो पिछले का आंसर 13 है। इसमें फोर्थ में किसी फोर्स टू, फोर्स के एक्शन में टू के जी का जो ब्लॉक है उसकी पोजीशन टाइम के साथ वेरी हो रही है x equals to T cube by three. तो जहां x metre में है, टी सेकंड में है, तो वर्क डन बताना है जूल में फर्स्ट टू सेकंड में कितना हुआ। तो एक ही फोर्स के वजह से मूव कर रहा है तो वर्क डन हम बोल सकते हैं चेंज इन काइनेटिक एनर्जी के बराबर, और उसी फोर्स का work done change in kinetic energy बोल सकता हूँ half M V final minus half M V initial square. और इनिशियली वो मूव कर रहा है इसी फोर्स की वजह से, फर्स्ट टू सेकंड बोला हुआ है तो इनिशियल वेलोसिटी जीरो ले लेते हैं, या टी की वैल्यू अभी कैलकुलेट कर लेते हैं। डिफरेंशिएट किया, वेलोसिटी की वैल्यू आ गई three T square by three, तो टी स्क्वायर। अब टी की वैल्यू यहाँ पे रखोगे जीरो तो भी जीरो आ जाएगा, तो वर्क डन हो गया half M V square, V first two second में, तो ये आ जाएगा फोर जूल। तो वर्क डन इसमें फोर जूल के बराबर, ठीक है, फोर्थ में। नेक्स्ट फाइव, क्वेश्चन नंबर फाइव में वेलोसिटी टाइम ग्राफ दे रखा है और स्ट्रेट लाइन, और पूछा हुआ है कि एवरेज स्पीड मीटर पर सेकंड में कितना होगा पूरी जर्नी में। तो एवरेज स्पीड बोल सकते हैं टोटल डिस्टेंस, स्पीड पूछा हुआ है total distance upon total time. तो ग्राफ का एरिया जो है वो हमें डिस्टेंस ही बताएगा, नेगेटिव भी है तो भी पॉजिटिव लेके लिखना एरिया। तो ग्राफ का एरिया हो गया यहां पे half of base into height, या ऐसे कर लो, ऐड ही तो करना है, ये दोनों ट्रायंगल बन के मिलके एक रेक्टेंगल पूरा कंप्लीट हो गया, टी टी बेस सेम था, ये दोनों ट्रायंगल मिलके एक रेक्टेंगल कंप्लीट हो गया। तो रेक्टेंगल का एरिया निकालते जाते हैं, पहला रेक्टेंगल का एरिया टेन टी, दूसरे रेक्टेंगल का area ten into six T, ten तो सभी में हाइट सेम है, तीसरे रेक्टेंगल की भी हाइट टेन ही है, बेस टी, तो प्लस टेन टी। इस वाले रेक्टेंगल का एरिया हो गया टेन टाइम्स टू टी, सही है, दो रेक्टेंगल कन्वर्ट कर दिए इन सबको। ये तो आ गया total distance area upon total time, time हो गया six seven eight nine ten eleven twelve, twelve T. तो टेन तो सब में से कॉमन ले लो, तो ये वैल्यू आ गई टेन, टी भी कैंसिल हो जाएगा, बाकी वैल्यू रह गई one six seven eight nine ten, by T cancel हो गया ट्वेल्व, तो ये आ गया हंड्रेड बाई ट्वेल्व, या बोल दो फिफ्टी बाई सिक्स या ट्वेंटी फाइव बाई थ्री। तो ट्वेंटी फाइव बाई थ्री करेंगे eight twenty four ten three three, तो 8.33 इसकी एवरेज वेलोसिटी है मीटर पर सेकंड में, तो इसका आंसर आ जाएगा 8.33। ये डेसिमल में है। अब आगे आंसर अपने क्वेश्चन नंबर 6, इसमें बोल रखा है कि एक वेज जिसको पुश कर रहे हैं एक्सेलरेशन ten root three metre per second से, और ब्लॉक जो है ऊपर की और इसके ऊपर राइज हो रहा है, स्मूथ सरफेस है वेज की, तो टाइम कितना लगेगा इसको टॉप तक पहुंचने में। तो यहां से टॉप का डिस्टेंस बता रखा है 1 मीटर, तो 1 मीटर ट्रेवल करने में कितना टाइम लगेगा इसको वो कैलकुलेट करना है। तो जरा देखते हैं, जब यहां से ऊपर की जाएगा तो इसके रेस्पेक्ट में इसका फ्री बॉडी डायग्राम बना लिया, डाउनवर्ड एमजी, उधर की ओर इसका एक्सेलरेशन उस साइड में है, सूडो फोर्स लगेगा इधर एमए, नॉर्मल इधर लगना है, ये एंगल थीटा 30 आएगा। तो यहां पर इस डायरेक्शन में ऊपर की ओर जा रहा है तो फोर्स हो गया, नॉर्मल तो बैलेंस हो जाएगा, इस डायरेक्शन में फोर्स आ गया इस पे M A cos thirty, theta लिख देता हूं अभी, और माइनस माइनस एम जी पीछे लगेगा, एम जी साइन थीटा, और net force equals to M A, जो इसका एक्सेलरेशन आएगा विद रेस्पेक्ट टू वेज। तो वेज के रेस्पेक्ट में एक्सेलरेशन आ गया ए, ए था ten root three, cos thirty root three by two, minus g, g की वैल्यू, जी की वैल्यू इसमें 10 लेते हैं एक बार, ten sine thirty one by two, तो ये वैल्यू आ गई 5, ये वैल्यू आ गई 5, तो 3 5 15 माइनस 5 10 इसका एक्सेलरेशन आ गया। 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से 1 मीटर चलने में कितना टाइम लगेगा, तो टाइम के लिए S equals to U T plus half A T square, half A ten T square, तो टी की वैल्यू यहां से आ रही है वन बाई फाइव का रूट। अब वन बाई फाइव का रूट तो रूट फाइव के वैल्यू के लिए बोल रखा है कि ये वैल्यू यूज करो फिर कैलकुलेट करो, तो रूट फाइव से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दिया, ऊपर वाले रूट फाइव की वैल्यू हो गई डिवाइड बाई फाइव, तो ये आ जाएगा, ट्वाइस कर दें 4 4 और 6, ये वैल्यू आ जाएगी। 2 डिजिट में राउंड ऑफ करें तो ये आ जाएगा 0.45 के बराबर, तो 0.45 सेकंड में ये इसके टॉप पर पहुंच रहा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 7, सेवन में वन के जी का मास जो है वो स्लाइड कर रहा है इंक्लाइन पे, रफ सरफेस पे। एंगल ऑफ इंक्लिनेशन 60 डिग्री है, तब जस्ट स्लाइड करना स्टार्ट हुआ। मिनिमम फोर्स कितना रिक्वायर्ड है अगर इसको इंक्लाइन के अलोंग पुल कर रहा है ऊपर की ओर, इंक्लाइन के अलोंग पुल करना है, कितना फोर्स रिक्वायर्ड है मिनिमम, इंक्लाइन के अलोंग ही फोर्स की बात कर रहे हैं अपन। तो यहां पर पहले ये था डाउनवर्ड एमजी, सॉरी एक मिनट, इधर नॉर्मल, इधर की ओर एमजी साइन थीटा और इधर की ओर ये आ गया एमजी कॉस थीटा। फ्रिक्शन ऊपर की ओर ले जाना है तो इधर की ओर लग रहा होगा, जस्ट स्टैटिक मैक्सिमम वाली लिमिट ले लेते हैं। पहले क्या था, 60 डिग्री पे जस्ट स्लाइड कर रहा था, इसका मतलब tan theta equals to mu है एंगल ऑफ रिपोज से, तो टेन सिक्सटी डिग्री म्यू, तो म्यू का वैल्यू है रूट थ्री ये, तो फ्रिक्शन स्टैटिक मैक्सिमम कितना आ जाएगा म्यू एन, तो फोर्स मिनिमम कितना रिक्वायर्ड है वो आ जाएगा M G sine theta. Force कितना रिक्वायर्ड है, जितने पीछे की ओर फोर्स है उतना ही, plus mu N, mu N की वैल्यू है mu M G cos theta, सही है। तो इसको ऊपर की ओर स्लाइड करवाने के लिए इसको क्रॉस करना पड़ेगा, तो ये फोर्सेस लिखे हुए हैं, एम जी, एम की वैल्यू है वन, जी की वैल्यू टेन, तो टेन तो ये बाहर आ गया, साइन सिक्सटी हो गया रूट थ्री बाई टू और प्लस म्यू रूट थ्री और कॉस सिक्सटी हो गया वन बाई टू, तो ये वैल्यू आ गया root three by two plus root three by two root three, ten root three के बराबर आ गया, टेन रूट थ्री के बराबर आ गया। तो यहाँ से फोर्स की वैल्यू आ गई, टेन रूट थ्री की वैल्यू वन पॉइंट रूट थ्री की वन पॉइंट सेवन थ्री टू, तो one point seven three two newton इतना फोर्स रिक्वायर्ड है इंक्लाइन के अलोंग इसको मूव करवाने के लिए अपवर्ड, ठीक है। Next question, question number eight, इसमें जो दो केजी का ब्लॉक है इस पे हॉरिजॉन्टल फ्लोर पर इनिशियल स्पीड दे रखी है फोर मीटर पर सेकेंड और ये एक अनकम्प्रेस स्प्रिंग को कंप्रेस कर रहा है जब तक कि ये मोशनलेस नहीं हो गया तब तक कंप्रेस, रेस्ट में जब तक नहीं आ गया। काइनेटिक फ्रिक्शन 15 न्यूटन है, स्प्रिंग कांस्टेंट दे रखा है 10,000, तो स्प्रिंग कितना कंप्रेस होगा सेंटीमीटर में वो बताना है। तो देखें, कंप्रेस करने से पहले कुछ वेलोसिटी थी इसकी, स्प्रिंग के कांटेक्ट में आया तो धीरे धीरे स्लो होगा फ्रिक्शन की वजह से भी, इसकी वजह से भी, फाइनली इसकी वेलोसिटी जीरो हो जाएगी। मान लिया एक्स कंप्रेस कर दिया, इनिशियल वेलोसिटी पता है, फाइनल पता है, डिस्प्लेसमेंट पूछा हुआ है, वर्क एनर्जी थ्योरम लगाए जरा। तो यहां से यहां तक वर्क डन बाय फ्रिक्शन फ्रिक्शन स्टैटिक ये जो काइनेटिक होगा, काइनेटिक यहाँ पे, plus work done by spring force, gravity का वर्क डन जीरो होगा, नॉर्मल का वर्क डन जीरो होगा, equals to change in kinetic energy, final zero minus initial four है। फ्रिक्शन कांस्टेंट फोर्स दे रखा है तो कांस्टेंट फोर्स 15 और डिस्प्लेसमेंट के अपोजिट है माइनस डिस्प्लेसमेंट एक्स। स्प्रिंग का वर्क डन वो भी पुश कर रहा है लेकिन आ इधर रहा है तो माइनस हाफ के एक्स स्क्वायर। ग्रेविटी का इनका वर्क डन जीरो है, फाइनल काइनेटिक एनर्जी जीरो है, initial half M V, M की वैल्यू है टू और वेलोसिटी है फोर का स्क्वायर, ये कैंसिल हुआ। तो ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, इसकी वैल्यू है टेन थाउजेंड, तो रह जाएगा फाइव थाउजेंड। तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई अपने पास, आ, ये वैल्यू इधर आके plus five thousand x square plus fifteen x और ये इधर ही था minus sixteen equals to zero. तो वैल्यू कैलकुलेट करें, x equals to minus b plus minus root b square, fifteen का square two twenty five minus four a c, four c की वैल्यू नेगेटिव है तो पॉजिटिव कर दिया, और ये five thousand by two a five thousand. अब यहां से x की वैल्यू निकालें, एक बार इसको हटा रहा हूं, तो x की वैल्यू आ गई माइनस फिफ्टीन प्लस माइनस, ये वाला जो टर्म देखोगे ये बहुत ज्यादा है, टेन थाउजेंड से भी बहुत ज्यादा है, सिक्सटीन टाइम्स या थर्टी टू थाउजेंड है, और जबकि ये टर्म उसके टर्म कंपैरिजन में कम है तो इसको नेग्लेक्ट कर देते हैं। तो रूट में से बाहर आ गया सिक्सटीन, इस फोर को तो इसके साथ दे देंगे फोर, एक टू रह गया रूट टू, और ये टेन थाउजेंड था, थाउजेंड इसका बाहर आएगा, डिवाइड बाय ये टेन थाउजेंड, ये मीटर में आएगा वैल्यू, एम के एस में लिए थे अपने सारे यूनिट्स। तो ये आ गया रूट टू को वन पॉइंट फोर वन फोर लिख दें तो fourteen into four fifty six fifty six आ जाएगा, five six five six minus fifteen divide by thousand. तो ये गया, ये आ गया वैल्यू टेन थाउजेंड। दो जीरो तो सेंटीमीटर के लिए हटा दो, बाकी बाद में डेसिमल लगा देंगे। फाइव सिक्स फाइव और ये रह गया zero point six divide by hundred, तो ये फाइव पॉइंट फाइव सेंटीमीटर के अराउंड है, तो फाइव पॉइंट फाइव सेंटीमीटर इसमें आ जाएगा। ठीक है, ये राउंड ऑफ करें अगर तो ये आ जाएगा फाइव पॉइंट फाइव, ये वन है, राउंड ऑफ करोगे तो लगभग वन, तो फाइव पॉइंट फाइव वन सेंटीमीटर के अराउंड ये वैल्यू आ जाएगी। ठीक है, तो इसी के साथ अपना पेपर डिस्कशन कंप्लीट होता है। तो आने वाले पेपर्स के लिए best of luck, thank you.